जिन्दगी के अधूरे सफर में, रोना और सुनना मेरे जीवन में, जिन्दगी के अधूरे सफर में, ज्यादा दिन ना हुए गुजरे उन्हें, लोग ताने देने लगे मुझे दिन में, रात में सोती कम जागती जादाउं, जिन्दगी के अधूरे सफर में, चोटे देवर की थी बुरी नजरे मुझे पर छोड़ दिया अगर बदनामी के डर से मोनू रोज पूशता है पापा कहा गए जिन्दगी के अधूरे सफर में पेट की भूख के लिए काम पर जाने लगी कमपनी में सुपर्वाइजर ढूंटा है मोगी मुझे चूने के रिस्तिदारों ने भी छोड़ दिया मुझे अकेला जिन्दगी के अधूरे सफर में सुबह जाड़ू पोचा करतीयों कई घरों में त्योहार पर मकान मालकिन बुलाती है घर में काम करने को रोते रोते चिस्मा लग ही गया जिन्दगी के अधूरे सफर में दखे खातियों सरकारी दफ्तरों में विद्वा पैंशन बनवाने के चक्कर में जो लिखते हैं लोग ये बात माता पीता दोनों आए जिन्दगी के अधूरे सफर में पडोस में लोग कत्राते हैं बतलाने में मुझसे मेरे भाई ने भी पैसे देने से मना कर दिया इतने दुख कम थे जो पिता जी का भी निदन हो गया जिन्दगी क्या दूरे सफर में एक दिन भापी की साड़ी को हाथ लगा दिया मैंने भापी ने साड़ी गुसे में नुकरानी को दे दी विद्वा तो थी क्या भागन भी हो गए मैं जिन्दगी क्या दूरे सफर में कवीता की अंतिम बंक्तिया और मरने का ख्याल आता है मन में पर आखों के सामने चेरा आ जाता है मोनू का क्यों छोड़ गए मुझे लड़ने को दुखों में अकेला जिन्दगी क्या दूरे सफर में धन्यवाद